Very good evening student. बेटा क्लास स्टार्ट करते हैं CURRENT AFFAIRS की, और बहुत ही बेहतरीन सेशन होने वाला है आज का हमारा CURRENT AFFAIRS का, क्योंकि काफ़ी अच्छे जो रिसेंटली जो क्वेश्चन बन सकते हैं आपके CURRENT AFFAIRS की क्लास में वो सारे इसमें डाल दिए गए हैं, हाल फिलहाल के एक दो दिन के जो भी क्वेश्चन बने हैं वो, ठीक है ना। तो इस तरह से देखिए आज के क्वेश्चन, ये रहा फर्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस कब मनाया जाता है? When was the international tiger day celebrated? तो आप सबको मालूम होना चाहिए इसके बारे में, जो कि आंसर है आज की ही डेट का 29 जुलाई। आंसर क्या है बेटा? आंसर है 29 जुलाई, 29 जुलाई अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस, इंटरनेशनल टाइगर डे 29 जुलाई को मनाया जाता है बेटा। विश्व में सबसे ज्यादा टाइगर की जो संख्या है वो भारत के अंदर है। विश्व में सबसे ज्यादा टाइगर किधर है? भारत में है। और भारत में भी सबसे ज्यादा टाइगर किधर है? ये मध्य प्रदेश में, फिर म-, अ, कर्नाटका में, महाराष्ट्र में, उत्तराखंड में, यहाँ पर सबसे ज्यादा टाइगर देखने को मिलते हैं। सबसे ज्यादा बाघों की संख्या मध्य प्रदेश में बताई जाती है, है ना। फिर ये कर्नाटक, महाराष्ट्र वगैरह में आदि राज्यों में ये संख्या बताई जाती है। जो अभी 2022 में प्रधानमंत्री मोदी ने टाइगर सेंसस कराया था, कब कराया था बेटा? 2022 में टाइगर सेंसस, यानी बाघों की जनगणना, बाघों की गणना, बाघों की गणना इसमें कराई गई थी, टाइगर सेंसस कराया गया था, बाघों की गणना। तो इसमें कितने टाइगर हमें पता चले थे इंडिया में? 3167 टाइगर, तीन हजार एक सौ सड़सठ, three thousand one sixty seven tiger. तो टाइगर सेंसस 2022 में मोदी जी ने कराया, जिसमें 3167 टाइगर निकल के आए। भारत में सबसे अधिक टाइगर मध्य प्रदेश, कर्नाटका, महाराष्ट्र, उत्तराखंड वगैरह इन राज्यों में हैं, ठीक है ना। तो मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट भी कहा जाता है। मध्य प्रदेश को क्या बोलते हैं? टाइगर स्टेट भी बोलते हैं, ठीक है। तो टाइगर दिवस कब मनाया जाता है? 29 जुलाई को मनाया जाता है। ओके, भारत का सबसे पहला नेशनल पार्क कौन सा था, आप मुझे बता सकते हो? इंडियाज फर्स्ट नेशनल पार्क, इसका क्वेश्चन का आंसर मेरे आप कमेंट बॉक्स में आप लिखकर बता सकते हो। भारत का पहला नेशनल पार्क कौन सा बना था, ठीक है, ये आपका आंसर है, क्वेश्चन होगा आज का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए बेटा, कौन से अफ्रीकी देश में तख्ता पलट कर राष्ट्रपति मोहम्मद बजोम को पद से हटा दिया गया? कुछ हथियारबंद आदमी उनके प्रेसिडेंट हाउस में वहां पर घुस गए और उनको गद्दी से हटा दिया और गिरफ्तार कर लिया गया है। ऐसी घटना कहां पर घटी है?
ये देखो अफ्रीकी कॉन्टिनेंट का देश है और जबकि ऑप्शन में आप देखते हो केनिया, अल्जीरिया, नाइजर, मोरक्को, चारों के चारों अफ्रीकी कॉन्टिनेंट के ये देश हैं, जिसमें से आंसर है नाइजर। आंसर क्या है बेटा? नाइजर। ये जो नाइजर कंट्री देख रहे हो ना, ये 1960 तक फ्रांस के कब्जे में थी और फ्रांस से जब ये विमुक्त हुआ, फ्रांस से जब ये आज़ाद हुआ, तब से लेकर 1960 से लेकर आज तक इसमें चार बार तख्ता पलट हो चुका है। कितनी बार? चार बार तख्ता पलट हो चुका है नाइजर के अंदर, ठीक है ना। ये एक अफ्रीकी देश है। जहां बात करते हैं केनिया की, केनिया क्यों फेमस है अफ्रीका में? केनिया फेमस है अपने अफ्रीका महाद्वीप में क्योंकि वह चाय का उत्पादन वहां पर काफी ज्यादा करता है। यहां पर अल्जीरिया क्यों फेमस है बेटा अफ्रीका में? अल्जीरिया इसलिए फेमस है क्योंकि ये अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश है। Algeria is the biggest country of African continent, of Africa continent. Africa महाद्वीप में सबसे बड़ा देश है अल्जीरिया। मोरक्को क्यों फेमस है? मोरक्को भी बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है, ठीक है ना। और इतिहास का एक मैं किसमें क्वेश्चन आपके सामने रखता हूं, देखिए इतिहास में यहां से क्वेश्चन कैसे बनता है। मोरक्को एक अफ्रीका देश है और अफ्रीका कॉन्टिनेंट का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट देश। मोरक्को से अपने इंडिया में आने वाले एक इतिहासकार थे जिनका नाम था अल बरूनी, सॉरी अल बरूनी नहीं, इब्न बतूता। नाम क्या था? Ibn Battuta. Ibn Battuta. ये इब्न बतूता मोरक्को से आए थे इंडिया में और ये कब आए थे बेटा? 1333 में। 1333 में किस राजा के, किस सुल्तान के समय में आए थे? ये आए थे मोहम्मद बिन, मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक के समय में इब्न बतूता भारत में आया था, जो कि मोरक्को से आया था। मोरक्को एक अफ्रीकन कंट्री का एक देश है। और ये जो इब्न बतूता है, इनकी पुस्तक का नाम था रेहला। देखो मैं इतिहास भी साथ में रिलेट करता चलता हूं, ये चीजें आप सिर्फ और सिर्फ इसी चैनल पे पाओगे, ठीक है ना। कौन सी पुस्तक है? रेहला। बहुत इंपॉर्टेंट, लास्ट ईयर एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन। रेहला किसकी पुस्तक है? इब्न बतूता की। इब्न बतूता कौन है? मोरक्को से आया एक यात्री है। किसके समय में आया था? 1333 में मोहम्मद बिन तुगलक के समय में ये आया था, जिसको दिल्ली का काजी बनाया था। किसने? मोहम्मद बिन तुगलक ने, ठीक है। ये क्वेश्चन आप देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहां पर तख्ता पलट कर दिया गया है, कहां पर? नाइजर में। नाइजर कौन से कॉन्टिनेंट का देश है? अफ्रीका कॉन्टिनेंट का, ठीक है। ये रहा थर्ड क्वेश्चन। 2023 के बीते छह महीनों में, 2023 में बीते छह महीनों में कितने लोगों ने भारत की नागरिकता छोड़ी? ये बड़ा ही एक चिंता का सवाल है। यहां पर 2023 में जनवरी से लेकर अब तक जून तक, ठीक है ना, बीच जो बीत गए जो छह महीने हैं उनमें कितने लोगों ने भारत की नागरिकता छोड़ दी है, सिटीजनशिप को उन्होंने लेफ्ट किया, छोड़ दिया। तो आंसर है इसमें सतासी हजार, एटी सेवन थाउजेंड इसका आंसर है बेटा, ठीक है ना। और सुनिए, मैं थोड़ा सा आपको और बताऊं, 2022 में, 2022 में लगभग ढाई लाख लोगों ने, लगभग ढाई लाख लोगों ने नागरिकता छोड़ी थी। 2022 में कितने लोगों ने भारत की सिटीजनशिप को छोड़ दिया? ढाई लाख लोगों ने, ठीक है ना। अभी छह महीने के अंदर अंदर सत्तासी हजार लोगों ने भारत की नागरिकता छोड़ी है, ठीक है। ये वो आदमी है जो बहुत ही रिच है। ये आदमी जो भारत की नागरिकता छोड़ी है जिन्होंने, ये बहुत ही अमीर लोग हैं। कौन है ये? ये बहुत ही अमीर लोग हैं जिनकी, जिनकी कमाई तकरीबन आठ करोड़ से ऊपर है। कौन लोग हैं ये? जिनकी कमाई आठ करोड़ से ऊपर है, ये लोग हैं जिन्होंने भारत छोड़ा है, है ना। ये बहुत ही चिंता की बात है कि अपने देश में सीखते हैं, खाते हैं, कमाते हैं, लेकिन जब वो समझदार होते हैं, देश के लिए कुछ करने का समय आता है तो वो विदेश में जाकर बस जाते हैं। जब वहां पर कोई संकट आता है तो फिर उनको फिर इंडिया ही याद आता है, है ना। तो ये बड़े एक शर्म की बात है अपने देश को छोड़कर जाना, ठीक है। तो देखो, सारे तो एक जैसे नहीं होते, है ना, कोई अपने काम के सिलसिले में भी जाते हैं, लेकिन नागरिकता छोड़ना सही नहीं बात, है ना। तो ये अमीर लोग हैं, ये रिच पर्सन हैं जिन्होंने ऐसा किया है, सभी आदमी ऐसे नहीं हैं, ओके। तो रिच पर्सन हैं ऐसे कुछ, ठीक है। और मैं आपको एक बात और बताऊं, 2011 से अब तक एक चीज और बता दूं, 2011 से अब तक यानी 2023 तक, 2011 से लेकर अब तक कितने लोगों ने भारत की नागरिकता छोड़ी है? साढ़े सत्रह लाख। साढ़े सत्रह लाख लोगों ने भारत की नागरिकता छोड़ी है, सिटीजनशिप छोड़ चुके हैं 2011 से 2023 के बीच में। कितने आदमी? साढ़े सत्रह लाख आदमी। ये अमीर आदमी, मैं बार बार बोलता हूं, सामान्य आदमी, मध्यम वर्ग का आदमी, गरीब आदमी भारत को नहीं छोड़ता। जो अमीर आदमी जिसको ज्यादा सुख सुविधाएं चाहिए, है ना, जो थोड़ा सा जिनको ऐसा लगता है कि नहीं हम यहाँ पर खुश नहीं रह सकते और यहाँ पर कुछ हमें डर लगता है इस प्रकार से, तो जो आदमी ऐसे हैं वो भारत को छोड़कर चले जाते हैं। लेकिन एक बात आप सबको मालूम है कि भारत जैसा तो देश ही नहीं है, है ना। एक बात मैं यहां पर यह भी बोलूंगा कि हमारा जो कानून है भारत का, बहुत ही लचीला कानून है। इसमें क्रिमिनल आराम से क्राइम करते हैं और आराम से घूमते रहते हैं, ठीक है। मैं ये बात जरूर बोलूंगा क्योंकि ये हमारे देश में एक कमी देखने को मिलती है। जहां तहां जहां देखो वहां पर कोई भी बंदा ऐसा है कि कोई भी रेप करता है, टुकड़े करता है, टुकड़ों में जो बॉडीज हमें मिलती हैं और खुले आम वो घूमता रहता है, और जब उनका पता लग जाता है कि ये बंदा क्रिमिनल है तब भी उनको सात से आठ दस साल जेल में बैठा के खिलाते रहते हैं। तो ये बात अच्छी नहीं है, ठीक है ना। तो इस लिहाज से हमारे देश का कानून बड़ा लचीला है, बड़ा ढीला कानून है। ओके, चलो आगे बात करते हैं बेटा। Question number four, world hepatitis day कब मनाया गया? तो ये वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे ये मनाया गया अभी 28 जुलाई को। कब मनाया गया? 28 जुलाई को। ये हेपेटाइटिस होता है, लीवर की एक बीमारी होती है, लीवर की एक सूजन होती है, जिसमें हेपेटाइटिस बी, हेपेटाइटिस बी और सी ये ज्यादा प्रमुख, ये आम लक्षण होते हैं मृत्यु के, है ना, जिसमें हेपेटाइटिस बी और सी के लक्षण हो जाते हैं तो उनमें खतरा ज्यादा बना होता है, ठीक है ना। ये लीवर का एक डिजीज है, लीवर में सूजन वगैरह इससे आ जाता है, ठीक है ना। तो ये डे कब मनाया गया? ये डे 28 जुलाई को ये डे मनाया गया अभी हाल फिलहाल में, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, भारत के तिरासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने? 83वें ग्रैंड मास्टर। ग्रैंड मास्टर होता है शतरंज में, किसमें होता है बेटा? चेस में। शतरंज में नंबर वन, शतरंज में नंबर वन, ठीक है, शतरंज में नंबर फर्स्ट, नंबर वन जो प्लेयर होता है वो ग्रैंड मास्टर कहलाता है। तो तिरासीवें, भारत के तिरासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं अभी? आदित्य एस सामंत। आंसर है आदित्य एस सामंत। ये तिरासीवें ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं। भारत के बेटा फर्स्ट ग्रैंड मास्टर कौन थे? ये थे भारत के first grand master Viswanathan Anand. Bharat के बयासी में कौन थे? 82, 82 ये बयासी में भारत के ग्रैंड मास्टर थे जिनका नाम था वी प्रणीत। वी प्रणीत। भारत के फर्स्ट कौन थे? विश्वनाथ, विश्वनाथन आनंद। और अभी तिरासी में ग्रैंड मास्टर बने हैं आदित्य एस सामंत, ठीक है। शतरंज के बारे में मैं कल परसों वाली जो मैंने क्लास डाली थी उसमें भी मैंने बताया, थोड़ा सा मैं आज भी बताऊंगा। शतरंज में कितने खाने होते हैं बेटा? शतरंज के अंदर होते हैं चौसठ खाने। शतरंज का नाम कहां से निकला? शतरंज की शुरुआत चतुरंग नाम से हुई थी। चतुरंग नाम से शतरंज की शुरुआत हुई थी। इसकी शुरुआत बेटा भारत में हुई थी। कहां पर हुई थी? भारत में, सातवीं शताब्दी में, सातवीं सेंचुरी में भारत में चतुरंग नाम से शतरंज की शुरुआत हुई थी। फिर ये अरब में चला गया क्योंकि अरबों ने भारत में सबसे पहला अटैक किया। फर्स्ट मुस्लिम अटैक अरबी अटैक था जो कि 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम ने किया था। इसलिए जो चतुरंग जो खेल है ये अरबों में गया और अरब, अरबों से ये गया यूरोप में, यूरोप से फिर से हमारे देश में लौट के आया। ये आया पंद्रहवीं शताब्दी में, फिफ्टींथ सेंचुरी में इंडिया में आता है, तब इसका बदला हुआ स्वरूप था, ये शतरंज बन चुका था, ठीक है। तो इसके अंदर 64 खाने होते हैं, चौसठ इसमें खाने होते हैं, दो प्लेयर होते हैं इसमें, है ना। इसमें आठ, एक साइड में आठ सैनिक होते हैं, दो घोड़े होते हैं, दो हाथी होते हैं, दो ऊंट होते हैं, एक राजा होता है, एक रानी होती है, एक साइड में इतना, इतने ही फिर दूसरी साइड में भी होते हैं, है ना। यानी कितने हो गए? आठ सैनिक और आठ ये सभी मिला के सोलह हो गए। एक सोलह खिलाड़ी होते हैं, सोलह प्यादे होते हैं एक खिलाड़ी के पास। सोलह प्यादे होते हैं किसके पास? एक खिलाड़ी के पास। ऐसे ही सोलह दूसरे खिलाड़ी के पास भी होते हैं, ठीक है ना। तो ये खेल है शतरंज। शतरंज में नंबर वन काफी समय तक नंबर वन बने रहे विश्वनाथन आनंद, जो कि फर्स्ट ग्रैंड मास्टर माने जाते हैं इंडिया के। अभी 83 में ग्रैंड मास्टर बने हैं आदित्य एस सामंत। देखिए बेटा क्वेश्चन नंबर सिक्स, उत्तर भारत के पहले स्किन बैंक का उद्घाटन किस शहर में किया, किया गया? स्किन बैंक, स्किन बैंक का उद्घाटन अभी न्यू दिल्ली के सफदरजंग हॉस्पिटल में किया गया है। ध्यान रखना, न्यू दिल्ली के सफदरजंग हॉस्पिटल में पहले उत्तर भारत का, साउथ में तो है, नॉर्थ इंडिया में फर्स्ट स्किन बैंक कहां पर? सफदरजंग में, ठीक है ना। ये स्किन बैंक का मतलब क्या? जो कोई आदमी अगर चाहे तो अपनी स्किन भी डोनेट कर सकता है, ठीक है ना, उसकी स्किन भी कुछ घंटों तक काम में लाई जा सकती है। ओके, तो ये हो गया skin bank. Question number seventh, किस भारतीय महिला क्रिकेटर खिलाड़ी को दो मैचों के लिए हाल ही में निलंबित कर दिया गया है? तो बेटा महिला क्रिकेटर वो है हरमनप्रीत कौर। ये अभी हाल फिलहाल में अपनी जो क्रिकेट टीम है लड़कियों की, उसकी कैप्टन है हरमनप्रीत कौर। इसको दो मैचों के लिए अभी सस्पेंड कर दिया गया है आईसीसी के द्वारा। किसके द्वारा? आईसीसी के द्वारा। ये हाल फिलहाल अभी बांग्लादेश के साथ वनडे मैचेस जो चले हुए हैं उसमें अभद्र व्यवहार के लिए इन्होंने कुछ टिप्पणी की, अभद्र व्यवहार किया, इसलिए आईसीसी ने इनको दो मैचों के लिए सस्पेंड कर दिया गया है। मैं आईसीसी के बारे में आपको बताऊं, आईसीसी का हेड ऑफिस किधर है? ये दुबई में है। आईसीसी का हेड ऑफिस किधर है? दुबई में। और बीसीसीआई के हेड कौन है अभी? बीसीसीआई के हेड बने हैं रोजर बिन्नी। बीसीसीआई के हेड कौन बने हैं बेटा अभी? रोजर बिन्नी। ध्यान रखिए, पहले कौन थे? सौरभ गांगुली थे। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट, भारत व मालदीव की सेना के बीच एक्यूविरन अभ्यास का बारहवां संस्करण कहां पर हुआ? Where did the twelfth edition of exercise Equirien between the India and Maldive army takes place? तो ये कहां पर हुआ है? देखो, ये अगर क्वेश्चन आता है कि एक्यूविरन ये एक्सरसाइज किस किस देशों के बीच होती है, तो आपका आंसर हमेशा क्या रहेगा? भारत और मालदीव के बीच में होती है। मालदीव स्मॉलेस्ट कंट्री है एशिया की, है ना। Maldives is the smallest country of Asia continent, ये बच्चे ध्यान रखना है आपको, ठीक है, जो कि अरेबियन सी में, कहां पर? अरेबियन सी में नीचे, अरेबियन सी से थोड़ा सा आप नीचे कह सकते हो वहां पर, जो कि अपना लक्षद्वीप आइलैंड है, लक्षद्वीप आइलैंड के नीचे है मालदीव कंट्री, स्मॉलेस्ट कंट्री है एशिया के अंदर। और ये दोनों देशों के बीच ये युद्ध अभ्यास एकीवीरन युद्ध अभ्यास कहां पर हुआ? ये उत्तराखंड में हुआ बेटा। कहां पर हुआ है? उत्तराखंड के अंदर हुआ, ध्यान रखना। ओके, क्वेश्चन नंबर नाइन, दिसंबर 2023 में कौन सा देश इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का आयोजन करेगा? इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का आयोजन करेगा। ये बच्चे ध्यान रखना, इसका आयोजन अब की बार इंडिया में होने वाला है। कहां पर होगा? इंडिया में। लेकिन जो सत्तरवां हुआ था, सत्तरवां कहां पर हुआ था? प्यूरिटो रिको में, प्यूरिटो रिको कंट्री में हुआ था सत्तरवां, ठीक है ना। ओके, इसमें कौन जीता था? इसमें कैरोलिना। इसमें कौन जीता था बेटा? कैरोलिना। ये कैरोलिना कहां की? पोलैंड की। पोलैंड, ये पोलैंड की है कैरोलिना, जिसने सत्तरवां मिस वर्ल्ड का खिताब जीता था। कैरोलिना कहां की थी? पोलैंड की। कहां पर हुआ था? प्यूरिटो रिको में हुआ था। अभी इकहत्तरवां मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता कहां होगा? ये कंपटीशन कहां होना है? ये भारत में होना है, ठीक है, दिसंबर में। चलो नेक्स्ट पॉइंट देखिए। हाल ही में फिनलैंड में आयोजित टाम्परे ओपन का खिताब किसने जीता? टाम्परे ओपन क्या होता है बेटा? ये टेनिस टूर्नामेंट होता है। ये टेनिस की, लोन टेनिस की एक प्रतियोगिता होती है जिसका खिताब अभी हाल ही में सुमित नागल ने जीता है। सुमित नागल, सुमित नागल भी एक टेनिस प्लेयर हैं, सानिया मिर्जा भी टेनिस प्लेयर हैं, रोहन बोपन्ना भी टेनिस प्लेयर हैं, गोपीनाथन जो होंगे ये बैडमिंटन प्लेयर थे पहले, ठीक है ना। तो अभी यहां सुमित नागल का आंसर होता है। सुमित नागल ने ये फिनलैंड के अंदर टेम्परे ओपन का खिताब जीता है। फिनलैंड की बात करें तो फिनलैंड इकतीसवां ऐसा देश बन चुका है जो नाटो में शामिल हो गया है। ध्यान से सुनना क्वेश्चंस को, मैं हमेशा बोलता हूं मेरी क्लास में आप पेन कॉपी लेके बैठिए, पता नहीं कहां से क्वेश्चन कहां पूछे, ठीक है ना, इन सबको आपको नोट करना है। ओके, तो फिनलैंड इकतीसवां ऐसा देश बना जो कि नाटो में शामिल हुआ है। N A T O, North Atlantic Treaty Organization, ठीक है ना, नाटो में शामिल हुआ है, सम्मिलित हुआ है फिनलैंड। फिनलैंड को झीलों का देश भी कहा जाता है, ये बच्चे ध्यान रखना, ठीक है ना, ये यूरोप की एक कंट्री है। ओके, क्वेश्चन नंबर 11, हाल ही में भारतीय संसद में इतिहास का कौन सा अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है? अभी ये बहुत ही ताजा न्यूज है, अभी की न्यूज है। Which no confidence motion has been brought in the Indian parliament recently. तो बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर है, क्या आप लोग बता सकते हो? इसका आंसर है ट्वेंटी एट्थ, अट्ठाईसवां। ये भारत में अट्ठाईसवां अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है। ये अविश्वास प्रस्ताव होता क्या है? नो कॉन्फिडेंशियल मोशन। ये अविश्वास प्रस्ताव वो होता है जब विपक्ष को, जो अगेंस्ट में, जो संसद में आगे लोकसभा में जो अगेंस्ट जो दूसरी पार्टी होती, जो सत्ता में जो पावर में नहीं होती, वो इस प्रस्ताव को रखती है। वो ये बोलती है कि अब जो विजेता दल है उसके पास इतने मेंबर नहीं हैं कि वो अपनी सरकार बचा सके, इसलिए वो काउंटिंग कराती है कि उसके इतने मेंबर वो काउंट करके दिखाए कि उसकी सरकार बची रह सके। ये होता है अविश्वास प्रस्ताव, ठीक है ना।
अविश्वास प्रस्ताव अब तक ये 28वां लेके आया गया है। सबसे ज्यादा अविश्वास प्रस्ताव इंदिरा गांधी के समय में आए थे, लगभग 15, ठीक है ना। तो ये होता है अविश्वास प्रस्ताव। अभी मोदी जी अपने मेंबर्स की काउंटिंग करेंगे तो उनको भरोसा दिलाएंगे कि वो अभी विश्वास मत में हैं। Okay, question number 11, sorry 12, हाल ही में यूनेस्को द्वारा सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार किस शहर के रेलवे स्टेशन को दिया गया? Which is, which city's railway station has recently been awarded the Culture Heritage Award by UNESCO? तो यूनेस्को ये विरासत का, सांस्कृतिक विरासत के पुरस्कार देती है कौन संस्था? यूनेस्को, ठीक है ना। और इसमें ये दिया गया है मुंबई शहर को। किसको दिया गया है? मुंबई शहर को। आंसर है बेटा मुंबई। मुंबई के अंदर एक रेलवे स्टेशन है जो कि 169 इयर्स, एक सौ उनहत्तर साल पुराना, एक सौ उनहत्तर साल पुराना रेलवे स्टेशन। ये भारत में सबसे पुराने रेलवे स्टेशन में से एक है। भारत में सबसे पुराने रेलवे स्टेशन में से एक है। मुंबई के अंदर कौन सा रेलवे स्टेशन है जो कि इतना पुराना है? ये है Byculla, Byculla, Byculla railway station 169 years old है। ये बहुत पुराना है, ठीक है। जो भारत के सबसे प्राचीन रेलवे स्टेशन है उनमें से एक है बायखला। आंसर है क्या? मुंबई, मुंबई शहर में है ये। आप सबको मालूम है कि भारत की पहली रेल कब चली? 16 अप्रैल 1853, 16 अप्रैल 1853 में मुंबई टू थाने, मुंबई से थाने में महाराष्ट्र में पहली ट्रेन चली थी। ये लॉर्ड डलहौजी ने चलवाई थी। लॉर्ड डलहौजी उस समय गवर्नर जनरल, गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड डलहौजी थे, जिनका टाइम पीरियड था 1848 से 1856 तक, ठीक है। ये थी भारत की पहली ट्रेन। ओके, इस क्वेश्चन का आंसर है मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटा, मीथेन से उड़ने वाला रॉकेट, मीथेन से उड़ने वाला रॉकेट जूक्यूई सेकंड किसने लॉन्च किया है? Which country has launch the world first methane power rocket? तो आंसर है बेटा चाइना। आंसर है इसमें चाइना ने ये रॉकेट लॉन्च किया है। अभी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि मीथेन से उड़ेगा चाइना, चाइना में, ठीक है ना। मीथेन एक ऐसी गैस है जो कि ढके हुए में, नालों में, गंदगी में, सुरंगों में, कुओं में, वहां पर पाई जाती है मीथेन गैस। सड़े गले चीजों में, धान के खेत में, ऐसी जगह पर मीथेन गैस आपको मिलेगी। ओके, चलो क्वेश्चन नंबर 14, किस देश ने हाल ही में ब्रिक्स समूह में शामिल होने के लिए आवेदन किया है? कौन से देश ने हाल ही में ब्रिक्स समूह में शामिल होने के लिए आवेदन किया है? इसका आंसर बेटा आप मुझे दोगे, इस क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे दोगे। देखो ब्रिक्स जो एक संगठन है, इसका ये कब बना था? 2009 में ये बन गया था। अभी ब्रिक्स में कितने देश शामिल हैं? इसमें बी से आप करोगे ब्राजील है, आर से करोगे रसिया, आई से करोगे इंडिया, और सी से करोगे चाइना, और एस से करोगे साउथ अफ्रीका। अभी इसमें ये कंट्री है। तो आवेदन किया है शामिल होने के लिए किसने? तो आपका आंसर हो सकता है क्या? Option A Iran, option B Algeria, option C America, या फिर नन ऑफ दीज. इसका आंसर बेटा आप लोगों ने मुझे जरूर से जरूर देना है। पिछला जो क्वेश्चन मैंने बताया था, पिछली हमारी जो करंट की क्लास थी उसमें उसका आंसर था दिल्ली। उसका आंसर क्या था? दिल्ली। ध्यान रखना, काफी बच्चों ने आंसर दिया है मुझे, काफी ने नहीं भी दिया। उसका आंसर दिल्ली था। आज का जो क्वेश्चन है इसका आंसर आप मुझे जरूर देना, ठीक है ना। किस देश ने ब्रिक्स समूह में शामिल होने के लिए आवेदन दिया है अभी? ओके, मिलते हैं बेटा बहुत ही जल्दी नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Thank you very much. Classes को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Okay, thank you very much.